तो आज जो है हम लोग नया चैप्टर शुरू कर रहे हैं, amines. ठीक है, ये ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का लास्ट चैप्टर होगा आप लोगों का। ठीक है, इसके बाद ऑर्गेनिक केमिस्ट्री आपका फिनिश हो जाएगा, क्योंकि इसके आगे का सिलेबस जो भी है वो हट गया है, तो वो तो अब है नहीं। तो amines जो है आपका लास्ट चैप्टर होगा। ठीक है, तो amines क्या चीज़ है? amines जो है डेरिवेटिव है। ठीक है, amines क्या है? डेरिवेटिव्स ऑफ अमोनिया है, यानी ये अमोनिया का प्रोडक्ट है। अमोनिया का क्या होता है मॉलिक्यूलर फार्मूला? एन एच थ्री होता है और इस पर एक लोन पेयर होता है। ये हुआ अमोनिया। ये क्या चीज़ है? अमोनिया। तो अमोनिया का जो स्ट्रक्चर होता है, ठीक है, अमोनिया का जो स्ट्रक्चर होता है पहले वो हम जान लेते हैं। अमोनिया का स्ट्रक्चर क्या होना चाहिए? इसमें अगर हम सेंट्रल एटम नाइट्रोजन है, इसका जब हम हाइब्रिडाइजेशन को हम देखेंगे अच्छे से, ठीक है ना, तो इसका हाइब्रिडाइजेशन जो होता है वो एस पी थ्री है। ठीक है, ये जो सेंट्रल एटम नाइट्रोजन है इसका हाइब्रिडाइजेशन जो होता है वो एस पी थ्री होता है। ठीक है, तो एस पी थ्री है तो इसका मतलब हुआ इसका जो शेप होना चाहिए वो टेट्राहेड्रल, इसका जो स्ट्रक्चर होना चाहिए वो टेट्राहेड्रल होना चाहिए। क्योंकि इसमें जो है तीन तो बॉन्ड बना लिया हाइड्रोजन के साथ और एक लोन पेयर रह गया, अनशेयर्ड पेयर रह गया, तो ये चार मिल करके टेट्राहेड्रल बनाएगा। तो ये जैसे मान लेते हैं कि ये टेट्राहेड्रल का पार्ट है, ये हो गया। अब क्या है, जब हम इसको मिला देंगे, ऐसे मिलाएंगे, इसको हम ऐसे मिलाएंगे, इसको हम ऐसे मिलाएंगे, फिर इसको जैसे ऐसे मिला देंगे, इसको हम फिर इधर से मिला देंगे, इसको हम ऐसे मिलाएंगे, ठीक है, तो जो है ये टेट्राहेड्रल शेप होता है। ठीक है, लेकिन होता क्या है कि टेट्राहेड्रल शेप इसका तो होगा नहीं। क्यों नहीं होगा? क्योंकि ये तो लोन पेयर है, तो ये तो बॉन्ड बनेगा ही नहीं, तो ये ऊपर में पिरामिड हट जाएगा, ये पिरामिड जो है हट जाएगा, ये तो बनेगा ही नहीं। तो कैसा अब शेप दिख रहा है, ज़रा ध्यान से देखने की ज़रूरत है। यहाँ पर जो है लोन पेयर है, एक इधर है बॉन्ड, एक यहाँ है बॉन्ड और यहाँ है। तो अगर हम इसको मिला रहे हैं, इसको अगर हम मिला रहे हैं और इसको अगर बना रहे हैं, तो ये कैसा बन रहा है? नीचे में ट्रायंगल बन गया कि नहीं? नीचे में ट्रायंगल बन गया, ये एच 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 का ट्रायंगल बना।
नीचे ट्रायंगल बन गया और ट्रायंगल के ऊपर ये एक जो है नाइट्रोजन है वो प्लेन में नहीं है, ये, ये जो तीनों के प्लेन से ऊपर है। तो कैसा दिख रहा है, ये पिरामिड के जैसा नाइट्रोजन के जो है इस तीनों के ऊपर है, तो ये पिरामिड के जैसा दिखा। इसलिए जो फाइनल हो गया अमोनिया का स्ट्रक्चर वो हो गया ट्राइगोनल पिरामिडल, ट्राइगोनल पिरामिडल। ये याद रखना है कि अमोनिया का जो स्ट्रक्चर हुआ, जो शेप हुआ, वो ट्राइगोनल पिरामिडल है, ठीक है। दूसरा और भी एक चीज़ याद रखना है कि अमोनिया जो होता है वो बेसिक होता है। अमोनिया जो होता है बेसिक होता है, इसको हम लोग बोलते हैं लुईस बेस। अमोनिया को क्या बोलते हैं? Lewis base. क्यों होता है बेसिक? बेस किसको बोलते हैं अकॉर्डिंग टू लुईस? जो पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन डोनेट करे उसको हम लोग बोलते हैं लुईस बेस। क्योंकि इस अमोनिया में इस नाइट्रोजन के ऊपर ये अनशेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, इसको ये आसानी से डोनेट कर सकता है, इसीलिए जो अमोनिया है वो बेसिक है, ठीक है। इसका मतलब क्या हो गया कि अब चूंकि ये amines है जो कि डेरिवेटिव ऑफ अमोनिया है, तो डेरिवेटिव ऑफ अमोनिया जो बन रहा है उसमें नाइट्रोजन को कोई डिस्टर्बेंस नहीं है। जब हम अमोनिया से amine बनाएंगे, है ना, अमोनिया से amines बनाएंगे तो इसमें हम नाइट्रोजन को तो डिस्टर्ब नहीं करेंगे। क्या इसको डिस्टर्ब करेंगे? हाइड्रोजन को डिस्टर्ब करेंगे। हाइड्रोजन को हम रिप्लेस करेंगे, हाइड्रोजन को हम सब्सटीट्यूट करेंगे। तो हाइड्रोजन को जब हम सब्सटीट्यूट करेंगे तो लेकिन नाइट्रोजन को कोई डिस्टर्बेंस नहीं दे रहे हैं, और नाइट्रोजन के ऊपर ही लोन पेयर है, और अमोनिया इस लोन पेयर के चलते लुईस बेस है। इसका मतलब सारा amines भी बेस होगा। क्योंकि अमोनिया बेस है इसलिए amines भी बेस होगा। उसी तरह से अमोनिया का शेप क्या है? Trigonal pyramidal. Trigonal pyramidal क्यों हो गया? क्योंकि due to the presence of one lone pair at the central atom. तो इसके चलते क्या हो गया, ये ऊपर वाला पिरामिड गायब हो गया, इसलिए ये बच गया, तो ट्राइगोनल पिरामिडल हो गया, डिस्टॉर्शन हो गया, tetrahedral shape got distorted to trigonal pyramidal due to the presence of this one lone pair over the nitrogen. ठीक है, ये हो गया। उसके बाद क्या है कि जो टेट्राहेड्रल एंगल होता है, टेट्राहेड्रल एंगल जितना भी होता है उससे कम हो जाएगा। टेट्राहेड्रल एंगल कितना होता है? 109.5 डिग्री। ठीक है, टेट्राहेड्रल एंगल कितना होता है? 109.5। मतलब अगर ये टेट्राहेड्रल होता तो जो सेंट्रल एटम पे जो एंगल बनता चारों तरफ वो कि क्या क्या इतना बनता?
9.5 डिग्री का बनता। लेकिन ये जो लोन पेयर है तो ये तो बॉन्ड पेयर है, ये बॉन्ड पेयर है, ये बॉन्ड पेयर है, तो ये lone pair bond pair repulsion इधर आएगा, lone pair bond pair repulsion आएगा, यहाँ बॉन्ड पेयर बॉन्ड पेयर है, इधर में है बॉन्ड पेयर बॉन्ड पेयर, तो ज़्यादा रिपल्सन किसमें होता है? पहला तो होता है लोन पेयर लोन पेयर में, तो ऐसा कोई कंडीशन यहाँ नहीं है। यहाँ पर कंडीशन क्या है? Lone pair bond pair, lone pair bond pair, lone pair bond pair, तीन तीन है lone pair bond pair repulsion, और ये दोनों के बीच में बॉन्ड पेयर रिपल्सन है, इस दोनों के बीच में bond pair bond pair repulsion है, bond pair bond pair repulsion कम होता है, बहुत कम होता है, तो क्या होगा, ये रिपल्सन ज़्यादा है lone pair bond pair repulsion, तो इसको क्या करेगा, थोड़ा सा नज़दीक ले आएगा इसको, इसको तीनों को नज़दीक लाने से क्या होगा कि बॉन्ड एंगल जो है घट जाएगा, ठीक है। तो ये लगभग जो है 108 डिग्री के पास रहेगा। ऐसे amines भी तो तीन तरह का होता है, तो तीनों amines का बॉन्ड एंगल अलग होगा, लेकिन ऑन एन एवरेज जो amines का बॉन्ड एंगल होगा 108 डिग्री होगा। तो सब चीज़ में चेंज हो गया, शेप भी चेंज हो गया, बॉन्ड एंगल भी चेंज हो गया। उसके बाद तीन तरह का amines होता है तो उसका बेसिक स्ट्रेंथ भी अलग अलग होगा, वो सब हम लोग अब आगे पढ़ेंगे, ठीक है। इतना बात आप लोगों को समझ में आ गई होगी। अब हम लोग पढ़ेंगे तो अमोनिया जो होता है amine से बनता है, तो रफ आइडिया के हिसाब से हम इस तरह से अमो, अमोनिया का स्ट्रक्चर दिए। तो हम इसमें से सबसे पहले एक हाइड्रोजन को हम रिप्लेस कर देते हैं मिथाइल ग्रुप, कोई भी अल्काइल ग्रुप से रिप्लेस करेंगे। तो एक हाइड्रोजन रिप्लेस जब हुआ तो ये हो गया हमारा primary amine, ये हो गया primary amine. जब अमोनिया के एक हाइड्रोजन को रिप्लेस करेंगे किसी भी अल्काइल ग्रुप से, है ना, किसी भी अल्काइल ग्रुप से, जब हम अमोनिया के एक हाइड्रोजन को किसी भी अल्काइल ग्रुप से रिप्लेस करेंगे तो उसको हम लोग बोलते हैं primary amine, ठीक है। अब जैसे ये सी एच थ्री है तो हम दूसरा अल्काइल ग्रुप भी दे सकते हैं, जैसे C H two C H three दे सकते हैं। अगर हम चाहें तो हम यहाँ पर बेंजीन रिंग भी दे सकते हैं, तो अराइल amine हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से कोई भी अराइल या अल्काइल ग्रुप जब हाइड्रोजन को रिप्लेस कर देते हैं अमोनिया से तो वो amine कहलाता है। अगर सिर्फ एक ही हाइड्रोजन को हम रिप्लेस किए हुए हैं तो ये हो गया primary amine. अगर इस अम, अमोनिया में, ये क्या है, अमोनिया, ठीक है ना, अमोनिया में अगर हम दो हाइड्रोजन को रिप्लेस कर दें, मान लीजिए ये सी एच थ्री है, इधर हम C H two C H three दे सकते हैं, दोनों भी सेम भी दे सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो अब दो हाइड्रोजन रिप्लेस हो गया अमोनिया का, तो ये, ये हो गया हमारा secondary amine.
ठीक है, उसी तरह से हम अमोनिया के तीनों हाइड्रोजन को भी रिप्लेस कर सकते हैं। ठीक है, मान लेते हैं ये मिथाइल हो गया, इधर हम जो है मिथाइल दे दिए और इधर हम दे देते हैं प्रोपाइल, है ना। तीनों अल्काइल ग्रुप सेम भी हो सकता है, डिफरेंट भी हो सकता है। अभी अमोनिया का तीनों हाइड्रोजन जो है रिप्लेस हो गया है किसी न किसी अल्काइल ग्रुप से, तो ये हो गया tertiary amine. तो इस तरीके से जो है amines तीन तरह का होता है, है ना, primary amine, secondary amine, tertiary amine. तो अगर क्लासिफिकेशन पूछा जाए तो amines कितने तरह का होता है, तो हम बताएंगे तीन तरह का होता है, primary amine, secondary amine, tertiary amine. अब ये तीनों ही amine का स्ट्रक्चर तो सेम होगा क्योंकि सब में ये नाइट्रोजन सेंट्रल एटम है, है ना, ट्राइगोनल पिरामिडल होता है, इसका भी ट्राइगोनल पिरामिडल, इसका भी ट्राइगोनल पिरामिडल। हो सकता है बॉन्ड एंगल थोड़ा डिफरेंट होगा, है ना, क्योंकि डिफरेंट अमाउंट ऑफ रिपल्सन रहता है इस सब में, तो बॉन्ड एंगल डिफरेंट हो सकता है। लेकिन जो ये जो है सबका जो शेप होगा वो क्या होगा, ट्राइगोनल पिरामिडल। ठीक है, दूसरा चीज देख लीजिए, यहाँ भी लोन पेयर है, यहाँ भी लोन पेयर है, यहाँ भी लोन पेयर है। इसका मतलब primary amine, secondary amine, tertiary amine तीनों ही बेसिक होगा। तो जैसे अमोनिया बेसिक होता है वैसे ही amines भी बेसिक होगा। ठीक है, ये अराइल अगर हम अल्काइल ग्रुप देते हैं तो हम लोग बोलते हैं amine सिंपली, और जब इसमें ये दे देते हैं तो aryl amine, alkyl amine and aryl amine. तो ये दोनों एग्जाम्पल हो गया हमारा alkyl amine का। alkyl amine का एग्जाम्पल हुआ ये दोनों, क्योंकि इसमें कोई बेंजीन रिंग नहीं है, इसमें एक हम बेंजीन रिंग दे दिए हैं। ठीक है, तो ये हो गया एग्जाम्पल अराइल amine. अगर एक भी बेंजीन रिंग आ गया, ठीक है, हाइड्रोजन को रिप्लेस करने के लिए, तो वो अराइल amine हो गया, और अगर नहीं है वो इस कोई बेंजीन रिंग तब उसको हम लोग बोलते हैं alkyl amine. तो इस तरीके से हमारा जो क्लासिफिकेशन हो गया वो amines का क्लासिफिकेशन हो गया। तो तीन तरह का amines मिलता है। ठीक है, तो ऑल टुगेदर कितना हो गया, क्लासिफिकेशन, क्लासिफिकेशन ऑफ amine. ठीक है, पहला हो गया primary amine, ठीक है, दूसरा हो गया secondary amine, और तीसरा हो गया tertiary amine. ठीक है, primary amine को हम लोग वन डिग्री लिखते हैं, secondary amine को हम लोग टू डिग्री लिखते हैं, tertiary amine को हम लोग थ्री डिग्री लिखते हैं। तो इस तरह का जो है हो गया amines का क्लासिफिकेशन। ठीक है, तो ये क्लासिफिकेशन हुआ, सिंपल क्लासिफिकेशन है। ठीक है, अब हम लोग थोड़ा nomenclature पढ़ेंगे। तो अब हम लोग जो पढ़ने जा रहे हैं वो है nomenclature सर ऑफ amine. तो nomenclature दो तरह से होता है, एक होता है कॉमन नेम। nomenclature का मतलब क्या हुआ? नाम लिखना, नाम देना, नामकरण समारोह करना। दूसरा हो गया हमारा IUPAC name. ठीक है, कॉमन नेम को कैसे लिखते हैं? कॉमन नेम को इन जनरल लिखते हैं alkyl amine. ठीक है, या हम लोग लिखते हैं अराइल amine. ठीक है, कॉमन नेम में। और IUPAC name में क्या लिखते हैं? अल्केन। अल्केन का ई हटा देंगे और amine लगा देंगे। ठीक है, अल्केन का जो है हटा देंगे ई और उसमें हम amine लगा देंगे। ठीक है, तो इस तरह से हम लोग alkyl amine और अराइल amine लिख सकते हैं। और फिर जो है IUPAC name तो एक रूल के हिसाब से चलता है, जो रूल है, और alkyl amine तो उसके नेचुरल सोर्स के ऊपर नाम दिया जाता है। तो अब हम लोग जो है दोनों तरह का जो है nomenclature को डिटेल में पढ़ते हैं, एग्जाम्पल लेते जाएँगे, पढ़ते जाएँगे तो ज़्यादा से ज़्यादा बनेगा। जैसे सबसे पहले हम लोग एग्जाम्पल लेते हैं। ठीक है, ये हो गया हमारा एक अल्काइल ग्रुप जो है रिप्लेस कर दिया है एक हाइड्रोजन को, तो ये तो primary amine है ही। तो इसका नाम क्या होगा? चूँकि एक ही हाइड्रोजन को रिप्लेस किया तो इसका जो कॉमन नेम होगा वो होगा मिथाइल, है ना। alkyl amine नाम होता है, कॉमन नेम alkyl amine, तो इसलिए कॉमन नेम हो गया इसका मिथाइल amine. और अगर इसका हम IUPAC name लिखेंगे तो ये क्या है? मीथेन है। कार्बन चेन एक कार्बन का है, इसीलिए ये हो गया मीथेन। और ये पूरा ग्रुप amine है, इसलिए इसमें लगा देंगे amine, तो हो गया मीथेनामाइन। ये हो गया हमारा तो इसका जो I U P A C name हो गया वो मीथेन amine, तो मीथेन amine एक साथ पढ़ते हैं। तो ये हुआ कॉमन नेम और ये हो गया I U P A C name. उसी तरह से अगर हम जो है इथाइल ग्रुप से हम रिप्लेस करते हैं C H two C H three, या अगर इसका कंडेंस फार्मूला लिख देंगे तो सी टू एच फाइव भी लिख सकते हैं। तो ये हो गया, ये कार्बन चेन हो गया इथाइल, तो इथाइल लिखेंगे, है ना, और उसके बाद amine लगा देंगे, तो इथाइल amine हो गया ये कॉमन नेम। और अगर इसका I U P A C name लिखेंगे तो कार्बन चेन कितना है, दो कार्बन का चेन है, तो इसलिए ये लिखाएगा ईथेन, ठीक है। और उसके बाद उसमें हम ईथेन में ई हटा देंगे, ई को रिप्लेस कर देंगे amine से, ठीक है। ध्यान देने वाली बात है कि कॉमन नेम में बीच में देखो मिथाइल और amine के बीच में एक गैप है, ठीक है, लेकिन मीथेनामाइन जब लिखे हैं तो यहाँ पर कहीं भी गैप नहीं है, तो I U P A C name में कहीं भी गैप नहीं दिया जाता है, सो पूरा कंटिन्यूअस लिखना है, बस यही ध्यान रखना है। कॉमन नेम में बीच में गैप रहता है, जैसे मिथाइल है फिर amine है, इथाइल है फिर amine है, लेकिन ईथनामाइन में कहीं भी गैप नहीं है। इथेन ई को रिप्लेस कर दिया amine से, तो ईथनामाइन हो गया, ठीक है। ये I U P A C name हो गया और ये कॉमन नेम, ये कॉमन नेम हुआ और ये I U P A C name हुआ, ठीक है, ओके। अब हम एग्जाम्पल लेंगे, जैसे ये अभी तक जो भी एग्जाम्पल ले रहे हैं वो सब primary amine है, क्योंकि एक ही हाइड्रोजन को हम रिप्लेस किए हुए हैं, ठीक है। जैसे ये हाइड्रोजन है, ये हाइड्रोजन है अभी, और एक को हम रिप्लेस कर देते हैं ब्रांच, है ना, ब्रांच रहेगा उससे करेंगे। जैसे ये हो गया, इधर सी एच थ्री हो गया, इधर सी एच थ्री हो गया, ठीक है। तो ये सी एच थ्री, इधर भी सी एच थ्री है। फंक्शनल ग्रुप हमारा क्या है, एन एच टू। हमारा फंक्शनल ग्रुप क्या है, एन एच टू। ये है फंक्शनल ग्रुप हमारा। फंक्शनल ग्रुप से जो कार्बन जुड़ा होता है उसी का वैल्यू देते हैं ना। तो ये जो फंक्शनल ग्रुप से ये कार्बन जुड़ा हुआ है, तो इस कार्बन का क्या पोजीशन है वो देखना पड़ेगा, चाहे कॉमन नेम लिखें चाहे आई यू पी एस सी, दोनों में देखना पड़ेगा। तो फंक्शनल ग्रुप से जुड़ा हुआ कार्बन ये है। अब ये कार्बन क्या है, इस कार्बन से दो सी एच थ्री ग्रुप जुड़ा हुआ है, है ना। इस कार्बन से दो सी एच थ्री ग्रुप जुड़ा हुआ है। किसी एक पर्टिकुलर कार्बन से जब दो C H three group attach होता है तो हम उसको क्या लिखते हैं, आइसो। उसको क्या लिखते हैं, आइसो, यानी ये कार्बन आइसो है। और कार्बन चेन कितने का है, एक दो तीन, तो हो गया प्रोपाइल।
प्रोपेन से हो गया प्रोपाइल, आइसोप्रोपाइल ग्रुप हो गया, और ये amine है, तो आइसोप्रोपाइल amine इसका नाम हुआ। ठीक है, आइसोप्रोपेन कोई कंपाउंड नहीं होता है, लेकिन आइसोप्रोपाइल ग्रुप होता है, लेकिन आइसोप्रोपेन कोई कंपाउंड नहीं होता है। अब इसका हम I U P A C name जब लिखेंगे तो हम कार्बन चेन देखेंगे क्या है। तीन कार्बन का चेन है, तो यानी ये प्रोपेन तो है, लेकिन इसका जो सेकेंड कार्बन है उसके साथ amine ग्रुप जुड़ा हुआ है। उसके साथ क्या है, amine ग्रुप जुड़ा हुआ है। तो उसमें हम क्या लिखेंगे, प्रोपेन, प्रोपेन का ई हटा देंगे, और किस कार्बन से जुड़ा हुआ है, एक दो तीन, इधर से भी गिनो तो एक दो तीन, यानी सेकंड कार्बन से ये amine ग्रुप अटैच है। तो ये हो गया propane two amine, propane two amine. ठीक है, अगर हम इसी को नॉर्मल कार्बन से, नॉर्मल प्रोपेन से जोड़ देते हैं तब देखो क्या होता है। नॉर्मल प्रोपेन हो गया C H two, C H two, C H three, ये भी प्रोपेन, एक दो तीन कार्बन का चेन, एक दो तीन कार्बन का चेन, ये भी प्रोपेन है, ये भी प्रोपेन है। तो इसमें क्या है कि जिस कार्बन से जुड़ा हुआ है फंक्शनल ग्रुप उससे दो सी एच थ्री जुड़ा हुआ है, इसलिए ये आइसो हो गया। लेकिन यहाँ पर जो कार्बन है उससे कोई सी एच थ्री ग्रुप जुड़ा हुआ नहीं है, इसलिए आइसो तो नहीं है, स्ट्रेट चेन है, तो ये नॉर्मल हो गया। दूसरा बात है कि कार्बन चेन एक दो तीन है, तो पोजीशन यहाँ भी हो सकता है, यहाँ भी हो सकता है, यहाँ भी हो सकता है। ये दोनों में तो पोजीशन नंबर वन होगा, लेकिन इस पर जब आएगा तो टू हो जाएगा, ये हो जाएगा। तो इसीलिए ये क्या हो गया, इसका नाम लिखेंगे हम लोग प्रोपाइल, कॉमन नेम क्या हो गया, प्रोपाइल amine, ठीक है, क्योंकि ये प्रोपाइल है, प्रोपेन ग्रुप है। लेकिन अगर हम आई यू पी ए सी की बात करें तो क्या होगा, यहाँ पर प्रोपेन लिखेंगे क्योंकि कार्बन का चेन जो है तीन कार्बन का है, और ये जो कार्बन है यही पहला कार्बन है, क्योंकि जो कार्बन से जुड़ा होता है amines ग्रुप उसी को हम प्रीफर करते हैं। तो ये साइड वाले कार्बन से जुड़ा हुआ है, इसलिए ये पहला कार्बन हुआ, इसलिए पहला कार्बन से चूँकि ये फंक्शनल ग्रुप अटैच है, इसलिए ये हो गया प्रोपेन वन amine. ठीक है, अब देखो इसी में हम क्या करेंगे, हम इसको मिटा देते हैं, इसको हटा देंगे, इसको हम सी एच थ्री कर देते हैं, इसको सी एच कर देते हैं, और इससे हम एन एच टू जोड़ दिए, यहाँ से उठा के यहाँ ले आए, तो बन गया क्या, यही बन गया ना। ऊपर में जो लिखे हैं आइसोप्रोपाइल amine, ये बीच वाला कार्बन है, इससे दो सी एच थ्री अटैच है, तो ये आइसो कार्बन हुआ कि नहीं। तो इस तरह से स्ट्रक्चर बनाए चाहे इस तरह से स्ट्रक्चर बनाए, दोनों एक ही चीज़ है। तो अब ये भी वही हो गया आइसोप्रोपाइल amine. क्लियर।
अभी तक जो भी एग्जाम्पल लिए वो सब क्या था, primary amine था, क्योंकि एक ही हाइड्रोजन को रिप्लेस किए। तो इसमें जो है कभी भी हम नाइट्रोजन का डिस्कशन नहीं किए। लेकिन जब secondary amine और primary amine आएगा तो हमको IUPAC नेम जब लिखेंगे तो उसमें नाइट्रोजन के अटैचमेंट पर भी ध्यान देना होगा। ठीक है, अभी तक जो भी लिए थे एग्जाम्पल सभी प्राइमरी था। अब हम लोग सेकेंडरी जो है सीखेंगे। ठीक है, तो मान लेते हैं कि एक हाइड्रोजन को हम मिथाइल ग्रुप से किए और दूसरे हाइड्रोजन को हम इथाइल ग्रुप से रिप्लेस कर दिए। तो ये हो गया हमारा अब secondary amine का एग्जाम्पल अब बता रहे हैं, है ना। तो अब इसका नाम क्या होगा, अगर कॉमन नेम की बात करेंगे तो सब्सटीट्यूएंट ग्रुप जो है, जो कार्बन चेन है उसका खाली नाम लिख देना है और कुछ नहीं करना है, अल्फ़ाबेटिकली अरेंज कर देना है। ये क्या है मिथाइल, ये क्या है इथाइल, ये इथाइल है, ये मिथाइल है। तो अल्फ़ाबेटिकली इथाइल पहले आएगा, तो इसलिए लिखेंगे इथाइल मिथाइल amine. ठीक है, यहाँ पर देखिए यहाँ भी गैप है, यहाँ भी गैप है, क्योंकि कॉमन नेम है इसलिए हर वर्ड के बाद गैपिंग देना पड़ेगा। इथाइल मिथाइल amine. ठीक है, लेकिन जब हम IUPAC नेम लिखेंगे तब हम देखते हैं कि इसमें जब दो कार्बन चेन इससे जुड़ा हुआ है, एक कार्बन चेन है जिसमें एक कार्बन है, दूसरा कार्बन चेन जुड़ा हुआ है जिसमें कि दो कार्बन है। तो अगर एक से ज़्यादा कार्बन चेन जुड़ा हुआ है तो देखेंगे कि कौन सा कार्बन चेन लंबा है। जो कार्बन चेन लंबा है उसी को हम प्रीफर करेंगे, वही amine कहलाएगा। इसमें तो मीथेन का भी amine है, इथेन का भी amine है। तो अब हम इसको इथेनामाइन लिखेंगे कि मीथेनामाइन लिखेंगे, कौन सा लिखेंगे, ये सोचने वाली बात है ना। तो अब हमको क्या करना पड़ेगा कि इसमें से कौन सा जो है चेन बड़ा है, ये दो कार्बन का चेन है और ये एक कार्बन का चेन है, इसलिए हम इसको प्रीफर करेंगे, यानी ये इथेनामाइन होगा, मीथेन amine नहीं होगा, ये इथेनामाइन होगा। ठीक है, लेकिन अब ये जो मिथाइल ग्रुप है उसका हम क्या करेंगे, ये मिथाइल ग्रुप इससे तो जुड़ा हुआ नहीं है, वो इस नाइट्रोजन से जुड़ा हुआ है, इसलिए इसमें हमको मेंशन करना पड़ेगा इस पहले जो है सब्सटीट्यूएंट ग्रुप, क्योंकि ये अब सब्सटीट्यूएंट ग्रुप हो गया। तो लिखेंगे एन इथाइल, एन इथाइल लिखती है, एन मिथाइल लिखाएगा क्योंकि ये मिथाइल ग्रुप है, ये सब्सटीट्यूएंट ग्रुप हो गया ना, एन मिथाइल। ठीक है, और ये क्या है, यही मेन चेन है ना, पेरेंट चेन यही है, तो ये क्या हो गया ईथेन। ठीक है, एन मिथाइल ईथेन, कहीं भी गैप नहीं आएगा इसमें। ठीक है, तो क्या लिखेंगे, एन इथाइल, एन मिथाइल ethane आमा, ईथेन amine, ईथेन amine, यानी नाइट्रोजन से जुड़ा हुआ है मिथाइल, तो इसलिए एन मिथाइल दिए। उसके बाद ये ईथेन का ग्रुप है, इसलिए ईथेन लिखे, ई को रिप्लेस कर दिया amine से, एन मिथाइल इथेनामाइन, ये हो गया I U P A C name, ठीक है। अब एग्जाम्पल लेते हैं दूसरा, सेकेंडरी का ही लेते हैं। दोनों अगर हम कर दें, मान लो कि दोनों ही मिथाइल ग्रुप हो जाता है, तब क्या करेंगे हम, ये भी, ये भी मिथाइल और ये भी मिथाइल, अब तो दोनों सेम ग्रुप है, तो किसी एक को प्रीफर करेंगे। नाम तो दोनों में एक ही होगा, चाहे ये लिखें तो मीथेनामाइन, ये भी लिखें तो मीथेनामाइन। कॉमन नेम तो बहुत आसान है, ये भी मिथाइल है, मिथाइल है तो क्या हो जाएगा, डाई मिथाइल। क्या लिखेंगे, डाई मिथाइल amine हो गया। लेकिन अगर हम I U P A C name लिखने जाएंगे तो क्या लिखेंगे, एक तो सब्सटीट्यूएंट मानेंगे और एक को मेन चेन मानेंगे, तो हो जाएगा एन, ये जब मान लो इसको सब्सटीट्यूएंट मान लिए तो ये एन मिथाइल हो गया, क्या हो गया, एन मिथाइल। और कार्बन चेन कितने का है, एक कार्बन का, तो मीथेन लिखाएगा, मीथेन लिखाएगा और उसके बाद amine लगा देते हैं, तो हो गया मीथेनामाइन, ठीक है। तो ये I U P A C name हो गया और ये कॉमन नेम हो गया, ठीक है। अब इसी तरह से जो है हम लोग टर्शियरी का भी एक एग्जाम्पल लेते हैं, टर्शियरी का एक एग्जाम्पल लेते हैं। टर्शियरी का एग्जाम्पल जैसे नाइट्रोजन है, तीनों ही हाइड्रोजन को हम रिप्लेस कर देते हैं, ठीक है, तीनों ही हाइड्रोजन को रिप्लेस कर दिए तो ये हो गया हमारा tertiary amine, ठीक है। अब इसका कॉमन नेम तो बहुत आसान है, तीन मिथाइल ग्रुप है तो लिखेंगे ट्राई मिथाइल, क्या लिखेंगे, ट्राई मिथाइल, ठीक है, tri methyl amine, tri methyl amine हो गया। अब जो है अगर इसका हम I U P A C name लिखेंगे तब क्या होगा, क्योंकि तीनों का तो चेन लेंथ सेम है, तो कोई एक ही ना चेन बनेगा, बाकी दो तो सब्सटीट्यूएंट हो जाएगा, बाकी दो सब्सटीट्यूएंट होगा। मान लेते हैं कि ये हमारा चेन है, तो ये हो गया मीथेन amine, तो बाकी दो जो बच गया वो कहाँ जाएगा, दो मिथाइल और ग्रुप है ना, ये दोनों, इसको कहाँ लिखेंगे, दोनों किससे जुड़ा हुआ है, नाइट्रोजन से जुड़ा हुआ है, दोनों नाइट्रोजन से जुड़ा हुआ है, इसलिए हमको दिखाना होगा कि नाइट्रोजन से जुड़ा हुआ है ये, ठीक है। ये हो गया N N di methyl, N N di methyl group हो गया ये सब्सटीट्यूएंट ग्रुप। और ये तीसरा जो है ये चेन है, तो इसको लिखेंगे मीथेन ठीक है, मीथेन के ई को हम रिप्लेस कर देंगे amine से, तो हो गया N N dimethyl methanamine, N N dimethyl methanamine होगा। ये हो गया टर्सरी का ये एग्जाम्पल लिए हैं, उसका एग्जाम्पल है। ठीक है, अब एक एग्जाम्पल लेंगे। अब जैसे ये है, एक तरफ जो है हम लोग ले लेते हैं C H three C H two, मतलब एक तरफ ईथेन ले लिए, ठीक है, दूसरे तरफ भी हम चलो ले लेते हैं ईथेन ही, C H two C H three, और तीसरे तरफ जो है हम लोग लंबा चौड़ा थोड़ा ले लेते हैं C H two C H two C H two C H three, यानी चार कार्बन का ले लिए। ठीक है, तो अब जो है, अब इसका कॉमन नेम जो लिखेंगे इसमें भी बताना पड़ेगा ना। अब ये दोनों तो सेम है, इथाइल, ये भी इथाइल है, और ये क्या है, ब्यूटाइल है, ये सबसे लंबा चेन है ना, तीनों को लिखना पड़ेगा। एक के साथ तो amine वर्ड जुड़ जाएगा, तो बाकी दो के साथ हम क्या लिखेंगे, क्योंकि तीनों तो सेम नहीं है, ये दोनों सेम है और ये डिफरेंट है। तो कॉमन नेम में भी हम इसका यूज करेंगे कि अटैचमेंट कौन से ग्रुप का क्या है, इस बात पर ध्यान देना पड़ेगा। ठीक है, जब ऐसा केस आ जाएगा तो एक लंबा चेन है सबसे लंबा और बाकी दो सेम है, तो उस केस में हमको नाम देना पड़ेगा। ठीक है, तो एन के साथ ये दोनों इथाइल जुड़ा हुआ है, तो हम यहाँ पर लिखेंगे N N di ethyl, N N di ethyl, उसके बाद ये क्या है, butyl amine, N N di ethyl butyl amine, ये इसका nomenclature हुआ। कौन सा, ये हुआ कॉमन नेम, ये कौन सा हुआ कॉमन नेम। अब हम I U P A C name लिखेंगे तो ये चार कार्बन का चेन है तो यही पेरेंट चेन होगा, ये दोनों दो दो का है तो पेरेंट चेन तो यही होगा, तो इसलिए ये सब्सटीट्यूएंट हो गया, ये सब्सटीट्यूएंट हो गया, दोनों नाइट्रोजन से जुड़ा हुआ है तो ये भी इथाइल ही लिखाएगा, N N di ethyl, N N di ethyl. ठीक है, एन एन डाई इथाइल। अब सबसे बड़ा चेन कौन है, ब्यूटेन का, तो लिखेंगे हम ब्यूट, ये गैप नहीं होता है, गैप पड़ गया, ब्यूटेन, और इसमें amine लगा देंगे। ठीक है, अब इसमें भी ध्यान देने वाली बात है कि एक दो तीन चार कार्बन है, तो चारों में से किसी से भी जुड़ सकता है ना ये, तो कौन सा कार्बन से जुड़ा है वो भी देना देखना पड़ेगा। जब ऐसा ऑप्शन रहेगा कि एक से ज़्यादा पोजीशन संभव है तो हमको पोजीशन जो है मेंशन करना पड़ेगा। इसमें ये पोजीशन, ये पोजीशन संभव है, एक दो, इधर से भी देंगे तो एक दो, दो पोजीशन संभव है, इसीलिए हमको यहाँ पोजीशन देना पड़ेगा। तो फर्स्ट कार्बन से ही जुड़ा हुआ है ये फंक्शनल ग्रुप, तो इसलिए ये लिखाएगा ब्यूटेन वन amine. ठीक है, तो इस तरीके से ये जो है nomenclature हम लोगों ने सीखा। ठीक है, और भी nomenclature सीखेंगे आगे। आज बस इतना ही, अच्छे से रिवाइज कीजिए, पढ़िए। Okay, good night.